नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा के जो है, जो 40 प्रश्न जो कि 10 प्रकार के होते हैं, हर प्रकार में 40 चार प्रश्न होते हैं तो कुल हमारे हो जाते हैं 40 प्रश्न। और इन्हें हमें करना होता है 40 मिनट का समय होता है इनके लिए, लेकिन हम इसे 20 से 25 मिनट में करेंगे पूरा, तभी जाके हमारा जो समय है वो बच पाएगा और हम उस बचे हुए समय में अनुच्छेद और अंक गणितीय वाले जो सवाल हैं उनको कर पाएंगे। तो जो भाग पाँच है, भाग पाँच में क्या करना है, इसमें देखोगे बीच में एक अनुपात जैसा निशान होता है और करना क्या होता है कि ये पूरा यहाँ से यहाँ तक एक प्रश्न चित्र है और इसके यहाँ पर उत्तर चित्र दिए हुए हैं। उत्तर चित्र में ही हमारे विकल्प होते हैं और जो विकल्प हमारा सही होता है उसे हमें चुनना होता है। यहाँ पे देखोगे जैसा संबंध इसका इसके साथ है वैसा ही संबंध इसका यहाँ वाले से होना चाहिए। अब इसको आप ध्यान से देखिए, एक वृत्त है और वृत्त के अंदर देखोगे एक त्रिभुज है। अगली बार देखोगे यहाँ जो तीन भुजा वाला था वो चार भुजे का बन गया है यहाँ पे देखो, और उस पर शेडिंग भी, लाइनें भी की गई हैं। वृत्त तो वैसे का वैसे ही आ गया है, लेकिन जो त्रिभुज था वो एक वर्ग बन गया है, चतुर्भुज बन गया है। मतलब इसमें तीन भुजा थी, इसमें चार भुजा हो गई है और लाइनिंग भी हो गई है तिरछी तिरछी। तो यहाँ पे देखोगे जो ये ऊपर वाला पैटर्न है वो बिल्कुल सेम रहेगा हमारे उत्तर चित्र में, और जो ये पंचभुज है बीच वाला, ये षष्ठभुज हो जाएगा और उसमें तिरछी तिरछी लाइनें भी हो जाएंगी। तो इसमें हमारा सही होना चाहिए कौन सा भाई, अगर आप देखोगे तो इसमें सही होगा हमारा, ये नहीं हो सकता क्योंकि ये तो पंचभुज ही है। यहाँ पे देखोगे इसमें षष्ठभुज है बीच में ये, तो हमारा इसमें सही हो जाएगा भाई सी वाला। अब इसके बाद चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न पे। अट्ठारहवें प्रश्न में देखोगे तो इसमें जो प्रश्न चित्र देखो, इसमें क्या करना है, इसका इसके साथ संबंध देखोगे, एक अर्धवृत्त था इधर को, एक अर्धवृत्त था इधर को, दोनों को जो है लाके जोड़ दिया गया और कंप्लीट वृत्त बना दिया गया है। तो यहाँ पे देखोगे एक वर्ग का एक आधा हिस्सा इधर को मुँह किया, आधा इधर को किए है। जाहिर सी बात है जैसा संबंध इसका इसके साथ था वैसा इसका भी यहाँ वाले के साथ होगा, मतलब इन दोनों को एक ही तरफ मुँह करके जोड़ दिया जाएगा और हमारा बन जाएगा एक वर्ग। तो इसमें हमारा सही हो गया सी वाला। अब देखोगे उन्नीसवें प्रश्न को, उन्नीसवें प्रश्न में क्या है भाई, देखोगे एक जो चतुर्भुज है ये एक रोम्बस है या जिसे समचतुर्भुज कहते हैं, जब वर्ग को पिचका दिया जाता है तो ऐसा बनता है। और इसमें देखोगे इसके ऊपर की साइड गायब हो गई है, तो जाहिर सी बात है जो भी हमारे वृत्त हैं इनमें क्या होगा, जो हमारा उत्तर चित्र होगा ऊपर की साइड गायब हो जाएगी। तो ऊपर की साइड गायब होने वाला हमारा कौन सा है, डी वाला, तो हमारा इसमें सही हो जाएगा डी वाला। अब इसके बाद बीसवें प्रश्न को अगर देखोगे तो बीसवें में है कि एक कोण है जो कि ऊपर की तरफ मुँह किए हुए है, तो ये बन गया है, समझो ये वी जैसा है और ये कैसा डब्लू जैसा है। तो अब की बार देखोगे नीचे की तरफ हो गया है ये कोण, तो हमारा ये डब्लू जैसा जो होगा ये अब एम जैसा नीचे की तरफ हो जाएगा, मतलब कि हमारा सही हो जाएगा इसमें ए वाला।
ए वाला।
अब इसके बाद चलते हैं भाग छः की तरफ। भाग छः में बिल्कुल ध्यान रख लेना, इसमें करना क्या होता है, इसमें या तो त्रिभुज पूरा करना होता है या वर्ग या फिर वृत्त। तो यहाँ पे देखोगे जाहिर सी बात है ये वर्ग को पूरा करने वाला ही प्रश्न है और इसके जो उत्तर चित्र हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं। तो जो ये कटिंग इसकी अधूरी है, इस अधूरी कटिंग को पूरा करने वाला कौन सा हो सकता है? अगर आप देखोगे तो ये बड़ी स्नोक अंदर को जाएगी और फिर यहाँ से ये आकर के हमारा इस तरीके से ऐसे ये सीधी सीधी लाइन आएगी और ऐसे पूरा करेगी। तो ऐसा देखोगे कौन सा बना रहा है हमारा, इसको देखोगे तो हमारा सी वाला बिल्कुल सटीक हो जाएगा। इसमें ये डी वाला थोड़ा ज़्यादा ऊपर तक जा रहा है क्योंकि इसको उठाओगे तो इसमें ये यहाँ तक की चौड़ाई पे लेगा जाके, जो कि ये गलत होगा। तो इसमें हमारा सी वाला सही है। बाईसवें प्रश्न में देखोगे इसमें भी वर्ग को ही पूरा करना है। जाहिर सी बात है ये वर्ग हमारा पूरा होता है, ये सीधी लाइन यहाँ से हमारी ऐसे आती और फिर इसको ऐसे जोड़ते, तो ऐसी कटिंग वाला देखो कौन सा हो सकता है। इसमें देखोगे तो ये थोड़ा सा अंदर की तरफ गया और ये यहाँ से नोक जैसा, इसमें आपको मिलेगा कि ए और जो सी हैं इनको देखो, ए और सी ये दिख भले बिल्कुल सेम रहे हैं लेकिन ये सेम नहीं होंगे क्योंकि इसकी ये वाली भुजा जो है वो थोड़ा ज़्यादा लंबी है। तो इसमें हमारा जो सही होगा वो होगा बी वाला। अब इस सॉरी सी वाला, इसमें कौन सही होगा? सी वाला। अब अब तेईसवें प्रश्न को देखते हैं और तेईसवें प्रश्न में क्या है भाई, इसमें देखोगे एक त्रिभुज अधूरा है और त्रिभुज को पूरा करने के लिए देखोगे कैसा पैटर्न चाहिए, यहाँ से इस तरीके से हो, ऐसे गया हो, यहाँ ऐसे मुड़ा हो। इसको देखोगे तो इसको पूरा करेगा हमारा कौन सा भाई, डी वाला पूरा करेगा। देखोगे बिल्कुल सेम ये मैच कर जाएगा। तो इसमें सही हमारा कौन सा हो जाएगा, डी वाला। इसके बाद देखोगे जो चौबीसवां है इसमें एक वृत्त है, वृत्त को पूरा करने वाला पैटर्न हमारा कैसे जाएगा, ऊपर इस तरीके से जाएगा और ऊपर की लाइन सीधी होनी चाहिए, नोक इस तरफ बने। तो इसमें आप देखेंगे ये नहीं हो सकता, देखोगे इसकी ये भुजाएं और ये भुजाएं दोनों लगभग बराबर हैं, जितनी ये लंबी उतनी लंबी ये भी है, तो ये नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, सी नहीं हो सकता क्योंकि ये सीधा है। तो इसमें सही होगा हमारा कौन सा, डी वाला। अब इसके बाद चलते हैं भाग सात की तरफ। और भाग सात में है दर्पण वाले चित्र। और दर्पण जानते हैं हम लोग कि बाईं तरफ वाले को दाईं तरफ कर देगा और दाईं तरफ वाले को बाईं तरफ कर देगा। और जो लेटर्स होंगे या फिर जो डिजाइन होगी वो उल्टी सीधी हो जाएगी और सीधी उल्टी हो जाएगी। यहाँ पे देखोगे जो उल्टा सा एन है वो बाईं तरफ है और जो जेड है सीधा सीधा वो दाईं तरफ नीचे है। अगर यहाँ पे ये दर्पण रखा हुआ है एक्स वाई दर्पण, तो क्या होगा, जो बाईं तरफ था वो दाईं तरफ हो जाएगा और जो दाईं तरफ है वो बाईं तरफ हो जाएगा। और साथ ही साथ जो अक्षर हमारा उल्टा है वो सीधा सीधा दिखने लगेगा और जो सीधा है वो उल्टा दिखने लगेगा। तो इसमें हमारा सही हो जाएगा कौन सा, देखो ये तो नहीं हो सकता क्योंकि बाईं तरफ वाला दाईं तरफ नहीं गया है। इसमें देखोगे बी वाला हमारा बिल्कुल सही होगा क्योंकि इसमें देखोगे जो ये वाला हो सकता तो था, लेकिन जो जेड है वो इसमें सीधा का सीधा ही रख दिया है, इसलिए ये नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। तो इसमें बिल्कुल सही हमारा जो होगा वो कौन सा होगा, इसमें सही हो जाएगा बी वाला। ये बी वाला हमारा विकल्प सही है। अब इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को। इसमें देखोगे भाई एक इंसान जैसी आकृति बनी हुई है, जो ये उधर एक छोटी सी बिंदी रखी हुई है, छोटा सा वृत्त, वो अब इधर बाईं तरफ है तो अब की बार दर्पण लगने की वजह से इधर दाईं तरफ हो जाएगा। इसके जो दो ये एक पैर इसको समझो, एक पैर इसको समझो, ये हो जाएगा बाईं तरफ से दाईं तरफ और जो इधर है दाईं तरफ वो बाईं तरफ हो जाएगा। मतलब हमारा इसमें बिल्कुल सही कौन सा हो जाएगा देखोगे तो ये भी नहीं हो सकता है, ये भी नहीं हो सकता है, और ये और ये, इन दोनों को ध्यान से देखो क्या है भाई। इसमें देखोगे तो इसकी जो भुजा है ये सीधी कर दी है, जबकि यहाँ पे देखो ये तिरछी है थोड़ा, तो ए नहीं होगा इसमें। इसमें होगा कौन सा भाई, इसमें होगा डी वाला। ये कंफ्यूज होने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, ध्यान से देखिएगा। इसकी ये जो ये हाथ है ये थोड़ा नीचे की तरफ था, किया तो इसमें सब कुछ वैसा ही, लेकिन बस इसको सीधा कर दिया है। और इसमें देखो ये पूरा इसका प्रतिबिंब है उल्टा वाला। अब देखोगे प्रश्न संख्या 26 को, 26 में देखोगे ये कुछ बी तरह का दिया हुआ है। अब ये जाहिर सी बात है, ये जो बाईं तरफ है ये हो जाएगा दाहिनी तरफ, बिल्कुल सेम डिजाइन, बड़ा वाला हिस्सा बड़ा नीचे ही रहेगा, छोटा वाला ऊपर रहेगा। तो इसमें सही हो जाएगा हमारा कौन सा भाई, इसमें सही होगा बी वाला।
बी।
अब इसके बाद देखते हैं प्रश्न संख्या 28 को। 28 में देखोगे इंडिया का नक्शा है, नीचे का हिस्सा भूमध्य रेखा से देखो यहाँ जो कर्क रेखा भारत से बीचों बीच से होकर जाती है उससे नीचे वाला हिस्सा है। तो यहाँ पे देखोगे जो चीज़ आपको दाहिनी तरफ दिख रही है वो बाईं तरफ हो जाएगी, और तो बाईं तरफ हो जाएगी मतलब इधर वाला हिस्सा ये ये इस तरफ चला जाएगा और ये वाला इस तरफ आ जाएगा। तो हमारा कौन सा सही होगा भाई? इसमें देखोगे इसको ये तो नहीं हो सकता क्योंकि इस ये जो छोटा सा वृत्त था ये उधर जाना चाहिए था। ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि ये तो बिल्कुल वही उठा के रख दिया है। आप सी वाले को देखिए, सी वाला बिल्कुल हमारा सही है क्योंकि डी वाला भी नहीं होगा, इसमें जो वृत्त है वो उस तरफ नहीं गया है, तो सी वाला हमारा इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं भाग संख्या आठ की तरफ। अब देखते हैं हम लोग भाग आठ, और भाग आठ में क्या करना होता है, पेपर होता है, पेपर को फोल्ड किया गया होता है, फोल्ड करने के बाद उसमें पंच किया जाता है, उसमें कोई एक कटिंग की जाती है और फिर उसके बाद उस पेपर को खोला जाता है तो कैसी आकृति प्राप्त होगी वो हमें देखना है। यहाँ पे देखोगे एक वर्गाकार कागज़ है, उसको पहले आधे पर से मोड़ दिया गया, फिर उसके बाद जो आधा था उस आधे को भी मोड़ दिया गया। तो देखोगे इस तरीके से तीन भाग हो जाएंगे भाई। एक फोल्ड किया तो डबल परत हो गई, फिर दोबारा जब किया तो ये हो जाएगी भाई आधे पर से यहाँ से था मुड़ा इतना आया, फिर उसके बाद यहाँ से फिर मुड़ गया। तो मुड़ने के बाद इसमें देखोगे कटिंग की गई है यहाँ पे इस साइड में। अब जब ये पहली बार खुलेगा पेपर तो आधे पे पहुंचेगा यहाँ पे, तो ये जो कटिंग इस तरफ है ये इसमें यहाँ से ऐसे बनती हुई दिखेगी ऐसे। फिर उसके बाद क्या होगा, जब ये दोबारा यहाँ से जब मुड़ेगा, यहाँ से जहाँ से मुड़ा था यहाँ से जब खुलेगा जाके, तो बिल्कुल सेम कटिंग जैसे इस तरीके इस तरफ बन रही है वैसे ही यहाँ पे बनेगी। मतलब कुल दो ही इसमें कटिंग बननी है और ये हो जाएगा इसमें सही हमारा कौन सा भाई, इसमें हो जाएगा ए वाला सही। अब इसके बाद चलते हैं <clears throat> प्रश्न संख्या तीस की तरफ। प्रश्न संख्या जो तीस है उसमें देखोगे पेपर मोड़ा किस तरीके से गया है, पहले इसको देखिए। पहले एक वर्गाकार कागज़ था, बाईं तरफ से दाईं तरफ को फोल्ड दिया गया है, ये तीर का निशान बता रहा है कि इधर वाले को उधर ले जाया गया। उसके बाद फिर क्या हुआ है, जब ये नीचे वाला हिस्सा जो था उसको भी आधे पर से ऊपर की तरफ मोड़ दिया गया और बीचों बीच में कट लगाया गया यहाँ पे। अब जाहिर सी बात है ये पेपर जिस तरीके से मुड़ता गया है उसी से उसी तरीके से खुलता भी जाएगा जी। ऊपर वाला नीचे की तरफ आएगा तो ऐसा ही निशान इस तरफ को बन जाएगा। तो दोनों तरफ हो गया इसमें निशान। अब जब ये इधर को खुलेगा तो जैसा निशान इधर है वैसा इधर को भी एक बन जाएगा, इधर को भी। तो इसमें सही हो जाएगा हमारा कौन सा भाई, इसमें सही हो जाएगा डी वाला, इसमें डी वाला हमारा एकदम सही हो जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं थर्टी वन प्रश्न को, और इकतीसवें में क्या है भाई, इसमें देखोगे जो पेपर है वो फोल्ड किया गया है किस तरीके से, पहले विकर्ण से आयत को इस तरफ को मोड़ा गया, फिर उसके बाद जो ये विकर्ण था इससे इधर को मोड़ा गया, और फिर यहाँ पे देखोगे बीच में एक वृत्ताकार छेद किया गया है। अब जाहिर सी बात है जब ये खुलेगा तो पहले ये इधर को खुलेगा, मतलब ऐसा छिद्र हमारा यहाँ पे आएगा। फिर उसके बाद क्या होगा, ये दोनों छिद्र जो हैं जब ये ऊपर को जाएगा पेपर तो ये दोनों छिद्र यहाँ पर भी आएंगे। तो इसमें हमारा जो सही होगा देखोगे, क्योंकि ये आयत था तो आयत में जाहिर सी बात है जब इस विकर्ण से मोड़ा गया था तो ये पूरा पेपर हमारा यहाँ तक नहीं आएगा, वो यहीं तक कहीं रहेगा। तो ये जो यहाँ पर है वो बंच पेपर वो यहाँ पर एक आ जाएगा और दूसरी बार जब खुलेगा तो यहाँ पे कहीं पे दोनों आ जाएंगे। मतलब इसमें हमारा सही होगा बी वाला, हम्म बी वाला ही होगा। अब देखते हैं बत्तीसवें प्रश्न को। और बत्तीसवें प्रश्न में देखोगे एक रोम्बस था, समचतुर्भुज था, और इसमें देखोगे इसके कोने से इसको मोड़ा गया। पहले ये मोड़ दिया गया इधर को, दूसरा हाँ ये तीर का निशान उल्टा लगा है, ये होना चाहिए था इस तरफ को, तो ये मोड़ा गया है इस तरफ को। और दूसरी बार क्या किया गया, इस कोने को भी इधर को मोड़ा गया और इस कोने को भी इधर को मोड़ा गया, मतलब चारों कोनों को अंदर की तरफ मोड़ दिया गया है। और उसके बाद जो पंचिंग की गई है, जो कटिंग की गई है, वो यहाँ पर एक वृत्त दिया गया, यहाँ पर एक वृत्त दिया गया है। जाहिर सी बात है अगर ये इस तरफ को पेपर खुलेगा तो ये जो वृत्त है भाई, ये जो मुड़ा होगा तो ऐसे मुड़ा होगा यहाँ पे, यहाँ से ऐसे मुड़ा होगा ये वाला, और ये वाला भी यहाँ पे मुड़ा होगा ऐसे आकर के। तो जब ये खुलेगा तो ये छिद्र जो है वो यहाँ पे दिखेगा और ये वाला भी यहाँ पे दिखेगा। इस तरफ से कोई छिद्र नहीं दिखेगा क्योंकि यहाँ पर कोई बंचिंग नहीं की गई है। तो इसमें देखोगे सही होगा हमारा कौन सा, बी वाला। अब चलते हैं भाग नौ की तरफ। और भाग नौ में क्या करना होता है, कुछ कटआउट्स दिए होते हैं और उन कटआउट्स को मिला करके जो उत्तर चित्र होता है वो बना होता है। तो जो कटआउट दिए गए हैं उन्हीं कटआउट से बनने वाला जो भी उत्तर चित्र होगा जिस विकल्प में, वही हमारा सही होगा। जैसे यहाँ पे देखोगे तो इसमें देखोगे एक त्रिभुज है, त्रिभुज के अंदर एक वृत्त है, फिर कुछ ऐसे कटआउट्स दिए गए हैं। देखोगे इन कटआउट्स से मिलकर के कौन सा विकल्प हमारा बना हुआ है। तो इसमें तो देखोगे वृत्त ही बाहर है, त्रिभुज के अंदर है ही नहीं है, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये वाला तो है, लेकिन देखोगे इस वाले त्रिभुज से और इस वाले त्रिभुज की बनावट ही बिल्कुल अलग है। और दूसरी चीज इसमें देखोगे ये पैटर्न तो मान लीजिए ये यहाँ पे ये आ चुका है, इतना ठीक है। उसके बाद ये वाला ये वाला ये मिल जाएगा इसमें से और उसमें से नहीं, ये नहीं हो सकता। तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। इस वाले को देखिए, ये त्रिभुज भी बिल्कुल प्रॉपर है, बिल्कुल सही है और उसके अंदर वृत्त भी वैसा ही है। और फिर देखोगे ये वाला जो है चित्र कटिंग, ये यहाँ पे लगा हुआ है और इसका ये सिरा यहाँ पर है और ये वाला आके यहाँ पे लग गया। तो बिल्कुल सही हमारा इसमें ए वाला सही हो जाएगा। इसके बाद चौंतीसवें को देखोगे, चौंतीसवें में जो कटिंग है वो देखोगे एक त्रिभुज जैसी है, फिर एक यहाँ पे पंचभुज है, फिर ये कि यहाँ पे देखोगे ये एक चतुर्भुज है और एक त्रिभुज है। इनको अगर सबको समेटा जाए तो ये अगर यहाँ जुड़ जाए कि यहाँ पे जुड़ जाए तो कैसी आकृति बनेगी? देखोगे ये अगर आके यहाँ पे जुड़ती है तो ये यहाँ पे लगी हुई है, ये यहाँ पे लगी हुई है और ये बिल्कुल ए वाला इसमें हमारा सही है, ए वाला ही हंड्रेड परसेंट इसमें सही होगा।
ए।
अब इसके बाद देखते हैं पैंतीसवें प्रश्न को। इसमें देखोगे ये तो मुझे लगता है पूरे के पूरे वर्ग थे, वर्ग में सब कटिंग कर दी गई। ये एक त्रिभुज है यहाँ पे देखोगे, फिर एक यहाँ पे देखोगे एक त्रिभुज, फिर एक ऐसा, अगर इन सबको समेटा जाए तो ये त्रिभुज हमारा आएगा, किसी और में तो दिख ही नहीं रहा। यहाँ पे देखोगे डी वाले में यहाँ पे ऐसा आया हुआ है, तो ये वाला इससे पूरा हो जाएगा। त्रिभुज हमारा यहाँ पे लग गया, ये यहाँ पे आ गया और ये वाला यहाँ पे आ गया और ये बिल्कुल डी वाला इसमें हमारा सही है।
डी वाला।
इसमें देखोगे छत्तीसवें में क्या है भाई, जाहिर सी बात है इन सबको मिलाया जाएगा तो वृत्त बनेगा, लेकिन वृत्त किस तरीके से बनेगा, ये समेटा जाएगा तो ये ऐसे वृत्त की कटिंग आएगी, कैसा आएगा, और ऐसे त्रिभुज यहाँ फिट हो जाएगा और वहाँ पे ये, तो इसमें सही हो जाएगा हमारा बिल्कुल ए वाला।
ए वाला।
अब चलते हैं भाग दस की तरफ, जो कि हमारा इसमें जो है एक प्रश्न चित्र दिया होता है और वो प्रश्न चित्र जो हमारे उत्तर चित्र होते हैं उसमें छिपा होता है और उस छिपे हुए प्रश्न चित्र को हमें ढूंढना होता है, जिस विकल्प में वो होगा वही विकल्प हमारा सही हो जाएगा। तो इसमें देखिए सैंतीसवें प्रश्न में ऊपर एक पंचभुज है और पंचभुज में एक यहाँ पे छोटी सी लाइन भी है और उसके बाद पंचभुज की ये जो नोक जहाँ पे ख़त्म होती वहाँ से ऐसे पैटर्न निकला हुआ है। इसको देखोगे इसमें इसमें तो पंचभुज तो यहाँ पे ये छिपा है, लेकिन ये जो लाइन है इसकी ये वाली वो नहीं दिख रही है। और दूसरी चीज़ ये ऐसे आएगी, ऐसे जाके नहीं, ये नहीं होगा, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता और ये वाला भी बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि इसमें तो पंचभुज है ही नहीं है। इस वाले को देखोगे, यहाँ पे देखोगे पंचभुज है ये, ये वाला यहाँ से पंचभुज बन रहा है और बीच में इसकी ये लाइन है ये भी मिल रही है और यहाँ से ये आ करके ऐसे आ करके ऐसे भी नोक इसमें बन रही है। तो इसमें हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा कौन सा, सी वाला।
सी।
अब इसके बाद थर्टी एट वाले क्वेश्चन को देखते हैं। ये तो बिल्कुल आसान सा दिख रहा है। ये कहाँ पे छिपा हुआ है, देखोगे यहाँ छिपा हुआ है, ये ये छिपा हुआ है।
ए।
तो इसमें हमारा सही हो गया कौन सा, ए वाला।
ए वाला।
अब इसके बाद देखोगे प्रश्न संख्या थर्टी नाइन को, और थर्टी नाइन में देखोगे क्या है भाई, त्रिभुज हैं, दोनों अपने शीर्ष से जुड़े हुए हैं और किसी में दिख ही नहीं रहा त्रिभुज, यही हमारा ए वाला सही हो जाएगा।
ए वाला।
इस वाले को देखो भाई, ये कहाँ पे ऐसा पैटर्न कहाँ पे छिपा हुआ है, इसमें देखते हैं तो ये नहीं, ये नहीं है। यहाँ पे देखो ये गया है, ये गया है, उह, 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 ये यहाँ से कट रहा है, ये भी नहीं हो सकता। यहाँ पे देखिए, इसको देखिए, ये ऐसे गया है पैटर्न, ऐसे आया है और ये भी है, हाँ बिल्कुल सी वाला इसमें हमारा सही है।
सी वाला।
तो इस तरीके से हमने देखिए। धन्यवाद हमारी पूरी वीडियो देखने के लिए।